Hi everyone, welcome back to the Hindi programming news video और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि ISRO के अंदर कौन सी programming language यूज होती है, software development के लिए या फिर कुछ other AI के लिए machine learning के लिए, etc. ठीक है, so let's move on the first slide तो सबसे बहले आपको बता देता हूं कि ISRO एक बहुत बड़ी organization है और यह इंडिया के around 16 centers है अलग-अलग cities के अंदर जैसे Delhi, Hyderabad, Bombay और Bengaluru, etc. So technology totally depend करती है कि आपकी center के अंदर हो center के area के अंदर, group के अंदर, कि division के अंदर हो ठीक है, but still हमने कुछ major programming language निकाले जो mostly used होती है, और उसके बाद में एक slide रहेगी कि हम कैसे इस तो के अंदर हम job ले सकते हैं So, सबसे पहले हम देखते हैं कि Forturn programming language इस तो के अंदर में use होती है So, यह use किस के लिए होती है, हम आपको बता जाओ सबसे पहले यह famous किस के लिए है यह famous है, high speed or efficiency के लिए famous होती है और यह बहुत ही solid programming language है और इस तो के अंदर इसका use के रहता है numerical computation के अंदर आप example लेते है numerical computation कैसे जब हमारी weather forecasting होती है, जो मोसम का अनुमान लगाते है तो उसके अंदर सबसे जादा इसका use होता है तो उसके अंदर हम पहले ही किस area के अंदर कितनी बारिश होने वाले क्या timing पे तो जितनी भी हमारी numerical computation होती है उसके अंदर हम इस तरह photon language use करती है अब यह बात आती है कि मैंने यह facts and figures कहां से लिए वैसे तो मैंने यह Google से करे है कुछ इसकी information मैंने Stag Overflow से और Quora से कुछ questions पूछे गए है और उनके answer कुछ इसरो के कुछ scientists ने भी दिये है और basically एक question blog था वहां से मैंने एक इसरो के scientist ने कुछ answers करे हुए थे वहां से मैंने इसके points अच्छे अच्छे उठाए है ठीक है So let's move on the next point बाद में use होती है MATLAB MATLAB अब कहां युच होती है MATLAB होती है Graphic और uploading purpose के लिए जब हमें किसी भी area का कुछ भी graphics दिखाने होती है और वह कुछ data computation के ओपर mathematical kind of matrix वगरा यूज होती है तो हम MATLAB language के use करते है और यह आपको वैसे just for knowledge के लिए बता रहा हूँ कि यह commercial software होता है software की programming language है यह free of course या open source नहीं होता है ठीक है और फिर python python भी काफी ज़्यादा use होती है इस तरों के अंदर और यह कहां पर जुद होती है यह जब हमारे data के अंदर satellite के अंदर data processing होती है उसके लिए हम ज़्यादा use करते है और जो blog लिखा हुआ था इस तरों के scientist में उसके अंदर बताया था कि python बहुत ज़्यादा use होती है basically python AI के लिए iot के लिए भी काफी जिगए और काफी easy और journal purpose language है तो हम यह इसलिए कुछ और programming language है जो वहाँ पर जुद होती है जैसे c, c++, java, javascript of visit हमें front end बनाना होगा हमें के लिए तो वहाँ use होगी और pearl और भी काफी यह चीज़ी होती है तो इनसे हमें क्या समझ में आता है कि Istro जो हमारी space agency है वह specific technology पे काम नहीं करती है काफी सारी programming languages पे काम करती है और यह depend करता है कि वह programming language हमारे project के लिए कितनी efficient है कितना हम speedily काम कर सकते है कितनी reliable है उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते है कोई भी technology यूज में लए जाती है अब यह आता है कि आप Istro को join कैसे कर सकते है basically मैं आपको दो चीज़ें recommend करूँगा सबसे पहले आप Istro के Istro कहानी है कि इस पेस and science का इंसिट्यूट्स है Indian Institutes of Space Science and Technology आप Google करना है इसके बारे आपको सारी की सारी knowledge आपको इसके बारे मिल जाएगी इस वीडियो में आपको तो टोपिक से हटकी वीडियो हो जाएगी और दूसरा होता है Istro.gov.in यह इस तरो की official website है और आप credit वाले page पे जाओगी तो यहाँ पे आपको बहुत सारी openings मिल जाएंगी जो भी उसके दर openings है और आपको exams उगरा जो होते हैं कंटक्ट कैसे होते हैं सब कुछ आपको सारी knowledge आपको वहां से मिल जाएगी आप सारी किज़े वहां से बता कर सकते हो and at the last thanks for your precious time और कुछ क्वेरी हो तो आप मुझसे comment box में पूछ सकते हैं subscribe कर लो चैनल को क्योंकि मैं हफते के अंदर 2-3 Hindi और English tono language के अंदर same video बनाता हूँ आप देख सकते हो like करो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके बताओ हमें कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो क्यों लगी और अगर आपको अच्छी नहीं लगी तो हम किस तरीके साब को बेटर बना सकते हैं आपके opinions किसी specific topic भी वीडियो चाहिए तो आप सब महम से पूछ सकते हो thanks for watching this video